ध्यान देने योग्य जरूरी बातें। एक, आप अपनी जब भी पानी पिए हमेशा बैठकर ही पिए। दो, फ्रिज में रखा हुआ ज्यादा ठंडा पानी न पिए क्योंकि इससे आपके दांत कमजोर हो सकते हैं। तीन, गर्मियों में धूप से आकर तुरंत हाथ, पैर और नाक और मुंह ना धोए न। चार, जिन लोगों को कब्ज की दिक्कत रहती है उन्हें पके हुए पपीते का सेवन जरूर करना चाहिए। पाँच, चेहरे पर निखार लाने के लिए तुलसी की पत्तियों को गुलाब जल में 10 से 15 मिनट तक भिगोकर रखें। इसमें चुटकी भर हल्दी मिलाकर मिक्स करके चेहरे पर लगाएं, इससे चेहरे पर निखार आ जाएगा। छह, पके हुए अनार का रस गर्म करके बच्चों को पिलाने से बच्चों की उल्टी रुक जाती है। सात, पथरी की दिक्कत हो तो टमाटर, पालक और बैगन का सेवन न करें। आठ, कब्ज से बचने के लिए खाली पेट केला, आम और खरबूजा ना खाएं और ना ही पेट भरकर खाना खाएं। नौ, साइकिल चलाने से हड्डियों के दर्द की दिक्कत नहीं होती है। दस, बासी रोटी खाने से दांतों में ठंडा गर्म लगने की दिक्कत दूर हो जाती है और दांत मजबूत होते हैं। ग्यारह, हरी मिर्च खाने से नज़र तेज होती है। बारह, पेट में कब्ज और गैस वगैरह के लिए गन्ने का रस फायदेमंद होता है। तेरह, देसी घी का सेवन करने से हड्डियां मजबूत होती है और शरीर ताकतवर बनता है। चौदह, अगर आप तिल तेल के तेल में लहसुन की कलियां पीस कर बच्चों या बड़ों के शरीर पर मालिश करते ही तो ठंड, जुकाम, खांसी, कफ और हड्डियों के दर्द जैसे समस्याओं में आराम मिलता है। पंद्रह एक, जो औरतें सुबह खाली पेट एक चम्मच देसी घी का सेवन करती हैं तो उनके दिमाग की सेल्स एक्टिव रहती हैं, जिसके कारण आपकी याददाश्त और सीखने की क्षमता भी बढ़ती है। देसी घी के सेवन से आप अल्जाइमर जैसी बीमारी से भी दूर रहेंगे। सोलह जामुन के पत्ते चबाने से शुगर में काफी हद तक फायदा होता है। सत्रह गुड़ के साथ मेथी की सब्जी पीकर खाने से गठिया रोग कम हो जाता है, फिर धीरे धीरे चला जाता है। अठारह दर्द वाली जगह पर सरसों के तेल की मालिश करने से जोड़ का दर्द गायब हो जाता है। उन्नीस यदि आप शारीरिक रूप से दुबले हैं तो दूध के साथ अंजीर खाएं, यह आपको अत्यंत शक्तिवर्धक और वीर्यवर्धक बना देगा। बीस भोजन के बाद मीठा खाने से पेट संबंधी रोग दूर होते हैं तथा उम्र लंबी होती है। इक्कीस जुकाम से होने वाले सर दर्द में गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर उसमें कुछ समय के लिए अपने पैरों को डुबाकर बैठे आपको आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।